Good morning friend, today is 29 June और हम लोग देखने वाले कुछ vocabularies from the Hindu editorial और उसके बाद देखेंगे कुछ पी बाई क्यू के एंटोनिम्स। मैं लिख देता हूँ, ये सी जी एल में आए हुए हैं, ठीक है, और 2023 में आए हुए हैं। आपको पता है कि अभी सी जी एल का नोटिफिकेशन आ गया है और एम टी एस का भी आ गया है, तो अच्छी खासी भर्ती है, ठीक है। 8000 कुछ एम टी एस में है और 17000 कुछ सी जी एल में, तो आप इसे ना अच्छे से देने के लिए तैयार हो जाओ। और मैं वही चीज़ कराने वाला हूँ जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सी जी एल में अगर आप या फिर एम टी एस में अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कर लिए तो आपको पता चल जाएगा पेपर का लेवल क्या होता है, पेपर किस तरह से डिज़ाइन किया जाता है, आप इजीली टैकल कर पाओगे। तो चलो कुछ सीखते हैं नया और आज का एडिटोरियल देख लेते हैं भाई। एडिटोरियल है अ फ्रेश स्टार्ट, फ्रेश यानी कि नई शुरुआत। क्लियर। जीएसटी काउंसिल, काउंसिल का मतलब जो मीटिंग हो रही है ना उसके लिए बोला जाता है। Must not lose sight of broader reform, broader मतलब बड़े पैमाने पे जो रिफॉर्म की बात हो रही है जीएसटी में, उसको जीएसटी को ना भूलना नहीं चाहिए, ठीक है, उस पर हमेशा ध्यान रखना चाहिए। क्लियर है ना। आगे ये क्या कहना चाहता है, मैं इसका जो फर्स्ट लाइन है या सेंटेंस है उसको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ हाईलाइट करके। The goods and services tax यानी जीएसटी की बात हो रही है। काउंसिल मतलब मीटिंग के लिए बोला था मैंने, ठीक है, जो मेंबर होते हैं ना वो बैठते हैं उसको मीटिंग बोलते हैं या फिर उसको काउंसिल बोलते हैं, ठीक है, परिषद भी बोल सकते हैं हिंदी में। तो क्या बोल रहे हैं, goods and services council was convened, convened का मतलब बुलाया, जहाँ पे सब लोग इकट्ठे हुए, ठीक है, last week for the first time, पहली बार। ध्यान रखना जब भी आपका ऑर्डिनल एडजेक्टिव आता है, ऑर्डिनल जानते हो ना आप, ऑर्डिनल एडजेक्टिव वो होते हैं जिसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड लास्ट ये रहते हैं ना, उसके आगे डेफिनेट आर्टिकल आता है। ये बात ध्यान रखना, विशेष तौर पर कई बार पूछा गया है। तो बोला गया कि लास्ट वीक में पहली बार इन नियरली नाइन मंथ है, नौ महीने में पहली बार एक जीएसटी की मीटिंग हुई, ठीक है, सभा हुई। कितना क्लियर हो गया। तो ये बात ध्यान रखनी है। फिलहाल तो हमें देखना है जैसे कन्वीन है, री कैलिब्रेट है, इसके मीनिंग क्या है, ये एग्जाम के हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो देख लेते हैं। पहला वर्ड अगर मैं बात करूँ कन्वीन, इसका मतलब संयोजन करना होता है, बुलाना, आयोजित करना, कॉल टुगेदर, मीट फॉर्मली आप कह सकते हैं, ठीक है ना। अगर इसकी आप पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल से जाके ले लेना, ठीक है, वहाँ जाके आपको मिल जाएगी। रीकैलिब्रेट का मतलब होता है ठीक करना, मेक फाइन एडजस्टमेंट यानी कि ठीक ठीक करना, दुरुस्त करना। फ्लरी का मतलब हलचल, घबराहट बोल सकते हैं, रैपिड एक्टिव कमोशन बोला जा सकता है। किक इन काफ़ी अच्छी फ्रेजल वर्ब आपको याद होना चाहिए। तोड़ना, ओपनली वायलेंट या एंट्री करना, ठीक है, वायलेंट तौर पे। रिट्रोस्पेक्टिव ये भी आया हुआ वर्ड है और इम्पोर्टेंट भी है। इसका मतलब पूर्व प्रभावी यानी बीते हुए पर लागू, यानी कोई मान लीजिए हम पुरानी चीज़ है उसे कोई सीखें और उसका प्रभाव आज भी पड़ रहा है तो वो रिट्रोस्पेक्टिव हो जाएगा। Concern with related to to the past.
साइन ऑफ का मतलब आप जानते ही समाप्त करना होता है, ठीक है, ख़त्म करना। सीज ब्रॉडकास्टिंग या get off the air. Clear. Next word है क्वेल। क्वेल का मतलब शांत करना, बस में करना, दबाना, सप्रेस और क्रश कंप्लीटली। कम्बरसम का मतलब बोझिल होता है या भारी भरकम, नॉट एलिगेंट, ग्रेसफुल बोल सकते हो या फिर, ठीक है। और एक्सप्रेशन। डीक्लटर का मतलब उतार चढ़ाव, हलचल, दौड़ धूप मचाना, fill in the fill a space in disorderly मतलब कोई गैप है उसको भरना डिसऑर्डरली तरीके से। रिजीजिंग या रिज बोल सकते हो आप, जे आई जी, इसका मतलब किसी चीज़ को व्यवस्थित करना, री इक्विप करना, रीऑर्गेनाइजेशन। क्लियर। तो ये कुछ दस वर्ड थे और आई होप सो कि आप दस में से आठ सात तो जानते ही होंगे, सात आठ, ठीक है। और वीडियो अगर आपको लगती है आपके लिए हेल्पफुल है और तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, जिससे कि आप लोगों को भी हेल्प हो सके और मुझे भी मोटिवेशन मिल सके, ठीक है। और अब चलते हैं क्विज पे। क्विज बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। Encourage, her mother always encourage the idea of early marriage. उसकी मम्मी ना हमेशा एनकरेज करती हैं जल्दी शादी कर लो। मोटिवेट का मतलब भी एनकरेज होता है, ठीक है, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, सिनोनिम हो गया। सपोर्ट का मतलब होता है किसी की हेल्प करना, ठीक है। और डिस्करेज का मतलब इसका एंटोनिम हो जाएगा। फिलहाल तो मुझे एंटोनिम देखना है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। चीयर का भी मतलब किसी चीज़ को एनकरेज करने से ही है, ठीक है। बाकी सब सिनोनिम हो गया, लेकिन डिस्करेज जो हो गया आपका हतोत्साहित, यानी कि क्या करना, इसका एंटोनिम हो गया, तो ये अप्रोप्रिएट आंसर भी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे मूव करते हैं भाई। Aditi is meticulous. Meticulous, meticulous का मतलब होता है अति सावधान, क्लियर है। तो बाय नेचर, वो नेचर से कैसी बहुत ही ज़्यादा अलर्ट रहती है एक तरीके से। तो एक्यूरेट का मतलब सटीक होता है, आपको पता ही है। प्रिसाइज का मतलब संक्षिप्त होता है। और केयरलेस का मतलब जो ध्यान ना दे, ठीक है, लापरवाह बोल सकते हैं। और कंसाइंस, ये भी संक्षिप्त से ही है, ठीक है। और ये फिर हम इसको बोल सकते हैं एक्यूरेट बोल सकते हैं, ठीक है, क्लियर। ये जो हो जाएगा ये ज़्यादा अच्छा है संक्षिप्त कहना इसे, ठीक है। और ये एक्सप्रेसिंग जो भी की जाती है ना वो शॉर्ट वर्ड में की जा सकती है या मच लेस वर्ड बोल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे संक्षिप्त ना एक्यूरेट के एग्जैक्टली सटीक बोला जा सकता है, तो ज़्यादा अप्रोप्रिएट रहेगा, ठीक है। होता तो उसी फॉर्म में लेकिन कम में बोला जाता है, वही चीज़ है, ठीक है, ठीक है। तो इसका अगर मैं आंसर की बात करूँ केयरलेस हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया। अच्छा नेक्स्ट पे मूव करते हैं।
नेक्स्ट कह रहा है कि heavy outfits make the movement of trekkers sluggish. Sluggish जानते हो? स्लगिश का मतलब होता है लेजी एक तरीके से, ठीक है। और डिस्टॉर्ट जो बेकार हो, अव्यवस्थित हो, ठीक है, डिसऑर्डरली हो, उसको बोलते हैं। आई कैचिंग जिस पर ध्यान जाए, पकड़ने वाला, क्लियर। और कंफर्टेबल का मतलब आरामदायक होता ही है, आरामदायक। एक्टिव का, एक्टिव का मतलब एकदम एक्सपर्ट होना या तेज होना किसी भी चीज़ में, ठीक है, उसके लिए बोला जाता है। और फिलहाल तो मैं स्लगिश लेजी होता है तो एक्टिव ही इसका एंटोनिम हो जाएगा, एंटोनिम फाइंड करना था। लेस का मतलब कम होता है, पूरा पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो स्लेटर का भी मतलब कम होता है, इनसफिशिएंट का भी मतलब कम होता है, और अम्पीटन का मतलब होता है मैनी या फिर मोर देन, ठीक है, मैनी ज़्यादा से मतलब है, हैंडफुल का मतलब पर्याप्त, ठीक है, और तो अम्पीटन इसका एंटोनिम हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, वायलेंट का मतलब उग्र होता है, तो पता ही सबको, ठीक है। He was quite in behaviour, तो वायलेंट है ये, ठीक है। क्रेजी का भी मतलब सेम ही है वायलेंट से। जेंटल का मतलब सॉफ्ट होता है, सौम्य होता है। सेवेज का मतलब बी अ वाइल्ड, थोड़ा जंगली होना इस तरह से, और ये भी उग्र होना, ठीक है। तो वायलेंट सेवेज, ये जेंटल इसका वायलेंट का एंटोनिम हो जाएगा, ठीक है। हमें एंटोनिम बताना है, क्लियर है। मेटिकुलस अभी तो बताया था, ठीक है, सावधान होता है, ठीक है। और केयरफुल जिसको हम बोल सकते हैं, है हीडफुल जो ध्यान दे, ध्यान देने वाला, बात एक ही है, सिनोनिम हो जाएगा। केयरलेस तो इसका एंटोनिम हो जाएगा। अनटाइडी, ठीक है, अनटाइडी अस्त व्यस्त, और केयरफुल का मतलब ध्यान देना होता है, हीडफुल जिसको बोल सकते हैं। और आंसर की बात करूँ तो केयरलेस हो जाएगा, ऊपर बताया था अभी। अच्छा, नर्वस का मतलब होता है कि जो एकदम डरा हुआ हो, ठीक है, हेजिटेट बोल सकते हैं, हेजिटेंट, हेजिटेंट इसका क्या हो जाएगा, सिनोनिम हो जाएगा। कैजुअल का मतलब औपचारिक होता है, फॉर्मल जिसको बोल सकते हैं। शेकी मतलब जो हिले डुले, कांपे, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं, अ, कांपने से बॉबली बोल दो, कॉप अगर कांपने की बात हो रही है तो इतना ही काफ़ी है, ठीक है। वाइब्रेटिंग भी बोल सकते हो क्योंकि वाइब्रेट करता है फ़ोन और वो क्या करता है, हिलता है। करेजियस का मतलब होता है उत्साही, ठीक है, बोल्ड जिसको बोल सकते हैं एक तरीके से। और नर्वस का एंटोनिम फाइंड करना है तो करेजियस ही होगा और तो कोई इसमें है नहीं, ठीक है। एविडेंट का मतलब एकदम स्पष्ट होता है, क्लियर जिसको हम बोल सकते हैं। तो प्रोफ्यूज का मतलब पर्याप्त मात्रा में या ज़्यादा मात्रा में, ऐसे हम बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो हम देख सकते हैं एक्सट्रीम बोल सकते हो। और हिडन का मतलब होता है छिपा हुआ। करेक्ट का मतलब एग्जैक्टली होता है, को पता है। विजिबल का मतलब जो दिख रहा हो, स्पष्ट, ठीक है। तो अगर हम बात करें एविडेंट का तो हिडन इसका एंटोनिम हो जाएगा। हिंडर का मतलब प्रिवेंट होता है, यानी कि रुकावट। एड का मतलब हेल्प होता है। मॉनिटर का मतलब ध्यान देना किसी भी चीज़ पे। फोर्स का मतलब ताकत लगाना, शक्ति, ठीक है। डोमेस्टिकेट का मतलब किसी को पालतू बनाना या फिर किसी को अपने आ, बोल सकते हैं कि जो हमारे बिहेवियर को समझ पाए, हमारे अकॉर्डिंग ढल जाए, उसको बोलते हैं। तो हम बोल सकते हैं अडेप्ट, यानी कि ढलना, ठीक है। और आपको बताना है, मैं ये भूल गया, अडेप्ट, ठीक है। और एक वर्ड होता है एडप्ट। इन तीनों के मीनिंग बताने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग क्या होता है, ये तो, और ये तो मैंने बता दिया ढलना, ठीक है। अकॉर्डिंगली इसको बोल सकते हैं, अकॉर्डिंगली। आंसर की बात करूँ तो हिंडर रुकावट, तो अगर मैं बात करूँ फोर्स हो जाएगा, किसी को फोर्स करना, शक्ति लगाना, पावर लगाना, आगे करना, ठीक है, उस वाले सेंस में। अच्छा, नीचे देख लेते हैं, नेक्स्ट है Himanshi is preparing customise gift, customise gift prepare कर रही है, handicraft suffering surprising Mehul on retirement but the date is not certain yet. Certain और हमें अनश्योर बताना है, एंटोनिम ऑफ अनश्योर, अनश्योर का तो डेट तो तारीख हो गई, हैंडीक्राफ्ट का मतलब स्किलफुल होता है एक तरीके से जो किसी की काम कर सके, ठीक है। कस्टमाइज का मतलब होता है आ, किसी एक पर्सनलाइज्ड बोल सकते हैं, ठीक है, पर्सनलाइज्ड। अच्छा, सर्टेन का मतलब तो निश्चित होता है, ठीक है। फ़िलहाल मैं आ, इसकी बात करूँ आंसर की, तो आंसर पर्सनलाइज्ड अनश्योर सर्टेन हो जाएगा, ठीक है। ये आपका फोर्थ पार्ट जो है आपका इसका आंसर है। अच्छा, आज का सेशन कैसा लगा ज़रूर बताएँ, और इसी में से मैं कम्युनिटी में डालने वाला हूँ, तो उसमें जो कम्युनिटी में डालूंगा तो एक दूसरे को शेयर कर दिया करो, हिट किया करो ज़रूर। इससे फ़ायदा ये होता है कि आपको ये पता चलता है एग्जैक्टली कि आप कितने इंटरेस्टेड हैं करने के लिए। और अब तो इंटरेस्टेड हो जाइए, एम टी एस की मैं इतने अच्छे से तैयारी करा दूंगा, बिल्कुल बहुत अच्छे से, फिक्र नहीं करनी है, टाइम आपके लिए पर्याप्त है और बस तैयारी में जुट जाइए। डेली के बेसिस पे पढ़िए, बुक ऐप पढ़िए, पीडीएफ लीजिए, लिखिए, नोट कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और फोकस आपको ज़्यादा करना है जो मैं इंपॉर्टेंट बताता हूँ, और साथ ही साथ आपको, अ, प्रीवियस ईयर की इतना कर लीजिए, इतना सफिशिएंट है। क्लियर? तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.